इस दूसरे एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे बैटल के बारे में एक ऐसी लड़ाई के बारे में जिसने ना सिर भारत के बल्कि पूरे दुनिया के इतिहास में अपनी जगे बनाई है दोस्तो यह कहानी है बैटल ओफ रिजांगला 1962 इंडो चैना वॉर की है जो की रिजांगला चुशूल एयर फील्ड के पास एक पोस्ट है हमारी रिजांगला नामक और यह लेम हैं वहां पर लड़ा गया था दोस्तों ये कहानी है उन 120 बहादर जवानों की उस कमपनी की जिसने समय आने पर अपनी देश की रक्षा के लिए अपने दिये गए टास्क के लिए अपने प्रानों की भी परवान ना करते हुए एक ऐसा डर पैदा कर दिया जो आज भी चीन की रूह हिला देता है आईए दोस्तों मैं आपको लेगे चलता हूँ 15 नवंबर 1962 को जगाती बारामुला कश्मीर उस दिन 13 कुमाव रेजिमेंट अपने एक कैम्प में ट्रेनिंग कर रही थी और एन्वल गेम्स आने वाले थे तो उसके लिए बहुत सारे गेम्स की प्रैक्टिस भी चल रही थी दोस्तों पूरी युनिट को पूरी बटालियन को शॉर्ट नोटिस पे आदेश मिलता है कि उनको जल से जल ले में रिपोर्ट करना है दोस्तों ओर आते ही सारे जवान एकदम जोरो शोरो से ले के लिए निकलने के लिए तयार हो जाते हैं और हाथ में 303 राइफल लिए सर पे स्टील का हेलमेट पहने बिना विंटर क्लूधिंग के सारे जवान अपने ट्रकों में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ आर्मी टर्मिनलोजी का मतलब समझा देता हूँ जैसे कि हर एक और्गनाइजिशन होती है वो किसी ना किसी सब ग्रुप्स में होती है वैसे इंडिनामी डिवाइड़ेड है कुछ रेजिमेंट्स में और रेजिमेंट्स फॉर्दर डिवाइड़ेड है बटालियंस में बटालियं से 600 जवानों के होती है और उसे एक करनल लीड करते है और फिर बटालियं फॉर्दर डिवाइड़ेड होती है कंपनीज के इंदर companies 120 जवानों की होती है और उसे lead करते हैं captain या फिर major rank के officer और company भी further divided होती है platoons के इंदर जो की 20 से 25 जवानों की होती है सो दोस्तो आईए वापर चलते हैं हमारी कहानी के उपर पूरी battalion ले बहुत जाती है और सारी companies को अपने अपने task assign कर दी जाते हैं ऐसे ही battalion की 40 company को रिजांगला को defend करने के लिए आदेश मिलता है दोस्तो रिजांगला 18,000 feet की उचाई पे मौझूद है और जहां का general temperature minus 20 से लेकर minus 30 degree Celsius तक भी गिर जाता है आप सोच सकते हैं इतना conditions में हमारे जवानों को वो task assign हुआ और उन्हें वो point defend करके रखना था तो दोस्तो 40 company निकल पड़ती है रिजांगला के लिए 40 company के पास अपना जो company commander है वो मौझूद नहीं रहता है तो तब तक के लिए एक senior J.C.O. साब जो रहे हैं duty कर रहे मेजर शेतान सिंग भाटी को orders मिलते हैं कि वो जल्द से जल्द अपनी unit जो की 13 कुमाओ है वहाँ पर पहुचे ले में और report करें और अपनी company की command समाले जो की रिजांगला के लिए निकल चुकी है दोस्तो अगले ही दिन मेजर शेतान सिंग भाटी वहाँ पर पहुच जाते हैं मेजर शेतान सिंग भाटी वहाँ पर पहुच कर सबसे पहले जवानों को इखटा करते हैं और जवानों की briefing करते हैं और briefing करते हुए कहते हैं कि अरुनाचल प्रदेश में हमारी हलत बहुत पूरी हो चुकी है क्योंकि चाइना वहां बहुत ज़ादा आगे बढ़ चुका है और हमें और हमारी इस कंपनी को ये टास्क असाइन हुआ है कि हम दुश्मन को रोक के रख सकें और इससे आगे ना जाने दें तो मुझे आप सभी पर पूरा भरोसा है और भगवान हमारे साथ है तो हमें किसका डर तो दोस्तो ये words थे मेजर शितान सिंग भाटी के और सारे जवान reply करते हुए कहते हैं कि सर हमें भी आप पर पूरा भरोसा है आप बताईए हमें कैसी सेटिंग करना है कैसे डिफेंस लाइन तयार करना है हम डिगिंग चालू करते हैं दोस्तो आप सोच सकते हैं उस उचाई पर डिगिंग करना अपना एक डिफेंस लाइन तयार करना हमारे पास ठीक से विंटर क्लोधिंग भी नहीं थी उस समय digging करना यानि एक तरीके से 50 km की marathon दोड़ना है वहाँ पर उस उचाई पर आपका जो wind pipe है वो जलने लग जाता है इस conditions में हमारे जवान वहाँ पर एक defense line तयार करते हैं और even 5 घंटे से पहले पहले वो पूरी की पूरी defense line तयार कर देते हैं और पूरा डिक करकरके अपने bunker सेट अप कर देते हैं महाँ पर तो दोस्तो ये थी हमारी जवानों की condition उस time और जिस समय digging चल रही होती है उस समय हमें winter clothings भी आ चुकी रहती है battalion headquarters से जो की थोड़ी पीछे रहता है सारे communication setup करे जाते हैं जब तो 62 wireless set होता था telephone line जुड़ी होई थी battalion headquarters से लेकरके जहां पर रिजांगला में company थी हमारी महाँ पर दोस्तों major शेतान सिंग भाटी ने अपनी एक OP party तयार करी थी OP party का मतलब observation party होता है जो की एक किलोमेटर आगे जाती थी प्रेकी करती थी पूरी जाच करती थी इलाके की सब कुछ information collect करके रात में आती थी वापस अंधेरे में ताक कि हमारी जो location है वो spot ना हो सके और ऐसे ही 500 मीटर पे हमारी एक listening post भी हुआ करती थी जो की किसी भी movement को जल्दी जल्दी major साब तक पहुचाने में मदद करती थी और ऐसे ही मैंने आपको screen पे एक rough sketch भी बता है कैसे हमारी जो भी platoons थी वो setup थी 7, 8 और 9 platoon और एक beach में company headquarters दिख रहे होंगे जहां पर major शेतान सिंग भाटी बैट करके lead करते थे वो आदेश देते थे कि कैसे setting जमानी है major शेतान सिंग भाटी के company headquarters के just side में 7 platoon थी और other side पे 9 platoon थी और उसके आगे 8 platoon थी और दोस्तों ये पूरी की पूरी की जो भी settings थी ये पूरी की पूरी एक valley के उपर थी एक तरीके से एक hill top के उपर थी और नीचे valley सी और आपको आगे दिख भी रहा होगा आगे एक LP और OP भी बनी हुई है LP का मतलब listening post OP का मतलब मैंने बताई दिया observational party या फिर observational post भी बोल सकते हैं आप उसे ये थी दोस्तों हमारी setting कैसे हमने वहाँ पर defense line तयार करी हुई थी just company headquarters और 9 platoon के बीच में थोड़ी से पीछे shelter हुआ करते थे cook house हुआ करता था वहीं पर हमारे जवान जो थे वो राशन पानी से खाना बनाया करते थे दोस्तों बात है 17 November सुभह की मिझे शितान सिंग भाटी के radio operator के पास एक phone आता है battalion headquarters से और उन्हें ये orders दिये जाते हैं कि वो अपनी post छोड़ दें और पीछे आ जाते हैं जबी भी force में orders दी जाते हैं किसी भी seniors के द्वारा या फिर किसी भी main authority के द्वारा हमेशा decision जो रहता है last decision जो रहता है वो man on the ground के उपर ही रहता है और इधर भी major शितान सिंग भाटी के उपर ही decision था कि वो अपनी position छोड़ना चाते हैं या फिर अपनी position पर खड़े हो करके दुश्मन को रोकना चाते हैं दोस्तों जैसे ही major शितान सिंग भाटी ये ख़बर सुनते हैं वो तुरंत signal पास करवा देते हैं और मना कर देते हैं मना करते ही वो अपने bunker से भाहर निकलते हैं अपने सारे 120 जवानों को इखटा करते हैं वापस से और उन्हें ये बताते हुए कहते हैं कि उपर से आदेश आ चुका है कि हम पीचे हड़ जाएं और post छोड़ दें आप मेंसे भी कोई ऐसा ही चाता है और उसे ये order ठीक लगता है तो अभी भी post छोड़ सकता है और दोस्तो आपको जान करके आश्चरी होगा एक भी जवान किसी ने भी हान नहीं करी post छोड़ने की सब ने कहा कि सहाब हम एक इंच भी पीछे नहीं हटेंगे आने दीजी चाइनीज को हम मुकाबला करेंगे इतनी मेहनत से हमने defense तयार करा है और हम मुकाबला करेंगे और हम मुँ तोड़ जवाब देंगे दोस्तो ये है हमारी forge की spirit और आगे ऐसे कई सारे और वाक्या आएंगे जब आपके रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे सो दोस्तो 17 नवमिर उसी दिन शाम की बात है OP party रिपोर्ट करती है मेजर साब को कि 14 गाडिया और 10 आर्टिलरी की guns हमारी तरफ बढ़ रही है मेजर शेतान सिंग भाटी मन में सोचते हैं कि ओके समय आ चुका है और लगभग रात के 3.5 बच चुके होते हैं और 8 प्लटून के नीचे वाली एक listening post LP से एक LMG का burst जो की 25 से 30 गोलियों का था वो एकदम से सुना ही पड़ता है और सब की नींद खुल जाती है क्योंकि पहाड़ के अंदर reverberation होता है आवाजे गुंसती है एकदम से जैसे ही LMG ने fire खोला वैसे सारे जवान एकदम तयार हो जाते हैं चौकनने हो जाते हैं और एकदम से अपनी position ले लेते हैं उपर से उन्हें दिखाई देता है एक red signal जो की 8 प्लटून ने छोड़ा था और जबी भी red signal दिखाई दे जाता है आपको इसका मतलब है महा खत्रा 10 चाइनीज 8 प्लटून की तरफ से उपर चड़ रहे थे और listening post उन्हें देख लेती है और fire खोल देती है LMG का 7 से आट वही पर मर जाते हैं और गिर जाते हैं मेजर साब listening post को जल से जल पीछे आने का आदेश देते हैं और इतने में 7 प्लटून से रिपोर्ट आ जाती है कि 500 की नफरी में चाइनीज उनकी तरफ बढ़ रहे हैं मेजर साब बोलते हैं कि बेटा पास आने देना और फिर मानना जो JCU साब वहाँ पर लीड कर रहे थे 7 प्लटून को वो कहते हैं आप साब आप बिल्कुल टेंशन मत लीजें आप सोज़ेए हम मारेंगे को और 300 गच की दूरी पर आते ही 7 प्लटून की 2 LMG और 9 प्लटून की 3 LMG लाइट मशीन गण कोड नेम मैना सुनते ही फायर खोल देती है बिना परवा गिये फायर खोल देती है इसे क्रॉस में जादा स्यादा चाइनीज मार गिराती है और जितने बचे थे वो पीछे भाग जाते है वो आपस से So दोस्तों यह पहला बड़ा attack हुआ था हमारे उपर अर हमने इसको पूरी तरीके से counter कर दिया था और कोई हमारे दर कोई injuries नी हूई थी और कोई casualties नहीं हुई थी यवे तक इसको counter करने के लिए Chinese ने बहुत भारी मातरा में अपनी पूरी पावर के साथ हमला करा हमें समलने का मौका भी नहीं दिया पूरा एक जो हमारा खाने का या फिर रहने का बंकर था वो पूरा ओड़ चुका था वायलेस सेट वो भी ओड़ चुका था टेलीफोन लाइन जो थी वो भी कट चुकी थी अब कम्मिनिकेशन का हमारे पास इत्ता कोई वो बचा नहीं था मैंन टो मैंनी कम्मिनिकेशन करना पड़ रहा था हमें मेजर शेतान सिंग भाटी आर्टिलरी सपोर्ट मांगते हैं पीछे आर्टिलरी गंस से हमारी जो आर्टिलरी गंस जो हमें सपोर्ट कर रही थी मेचे शेतान सिंग बाटी फटाफट से रिस्पॉंड करते हैं कि stop firing और उन्हें बोलते हैं कि मैं अब मैं 3 इंच मोटार से काम चला लूँगा तो दोस्तों आप condition देखिए आप condition सोच के देखिए imagine करिए हमारे पास कोई tank नहीं था और अब तो artillery support भी नहीं था of course 303 rifles 3 और 3 इंच मोटर बस इन ही से हम जंग लड़ रहे थे वो भी Chinese से जिनके पास उस समय के best winter clothing इतना मोटा उनका coat हुआ करता था winter clothing का जिससे आप Bennett मारोगे आप चाकू मारोगे तो चाकू भी अंदर नहीं जाएगा इतना मोटा coat हुआ करता था उनके पास उनके पास high level की machine guns हुआ करती थी और उनके पास बहुत अच्छी rifles हुआ करती थी best helmets हम उनसे मुकाबला कर रहे थे और यह हमारी condition थी इतने में 8 platoon से signal आता है कि उनके सामने भी 500 गी नफ्री में Chinese हमला करने वाले हैं और वैसा ही हुआ जैसे कि 7 platoon के साथ हुआ था वो भी पास आने देते हैं इस बार 200 गश्ट की दूरी पाने देते हैं और सब fire खोल देते हैं 8 platoon की सारी LMGs fire खोलती है 9 platoon की सारी LMGs fire खोलती ह और बहुत सारे बहुत सारे Chinese casualty हुए बागी जितने बचे वो सेम पीछे भाग जाते हैं इतने में वो जो पिछली बार भारी fire जो आया था इतने में Major Shaitan Singh भाटी के left arm के उपर एक बहुत गहरी चोट लग चुकी थी और जैसे ही उनके radio operator उन्हें पट्टी करने गए उन्ह इस खबर आती है कि उनके सामने से वापेस 500 के नफरी में दुश्मन हमला करने वाले हैं सेम वह होता है पूरी की पूरी LMGs उनकी तरफ मोडी जाती है 9 platoon fire करती है कपास आनी दे जाता है और मारा जाता है इस बार ये चौता हमला था इतर भी injuries बहुत सारी हुए थी फिर इस वहाँ पर बर्फ पड़ी हुई आठाट फीट वहाँ पर बैरल पूरी की पूरी लाल हो चुकी है fire करते वह आप सोच रहोंगे किस लेवल की intensity से हम fire कर रहे थे जब फिर थोड़ी देर के लिए थम जाती है चीजे और इतने में major साब बोलते हैं कि सब से पूछो कि सब ठी कि की नहीं कोई casualty तो नहीं हुई और कोई भी कोई भी जवाब यह नहीं देता है कि साब हमें लगी है हमें दाइए नहीं सब जो भी रहता है पूरी इंजरी सोटे कहरी साब कुछ नहीं हुआ है हम लड़ सकते हैं बिलकुल लड़ेंगे और इतने में major साब को तीन गुल लग चुकी थी पर उन्हें ने भी ये फर्स्टेट बगेरा कुछ भी लेने से मना कर दिया था मेज़े शेतान सिंग भाटी के रेडियो ऑपरेटर राम चंदर जी नी पीछे देखते अपने और उनके पीछे हिल थी हिल के रिजलाइन थी जिससे वही दो दिन पहले चड़ करके आये वे थे पूरी कंपनी वहीं से चड़ करके आयी थी रिजलाइन से जहां पर अभी पोस्ट एर्जांग लगी तो वह वहां पर देखते हैं उन्हें कुछ लाइक धुंदली पूरे क्यों कि आपको अब देखते हैं तो उन्हें याक्स दिखती हैं और चाइनी सोलजर दिखते हैं और वह बूलते हैं अरे रामजंदर यह तो चाइनीज हैं पीछे से भी आ गया हूं और कुछ 800 की नफरी में 800 की श्ट्रेंथ में पूरी रिजलाइन को कवर करते हुए याक से घोडों से और LMG लिए हुए चारो साइट से हमें उन्होंने घेर लिया था मेजर शेतान सिंग भाटी आदेश देते हैं पूरी मोटार्स को उधर घुमाते हैं कहते हैं 80 डिगरी पे बिना परवा किये 10 राउंड फायर दोस्तो 80 डिगरी कितने जादा हाई ग्राउंड पे पहुँछ कुछ चाइनीज पीची के पीचे वापस भाग गए और बहुत सारे मारे भी गए इस समय चार मशीन गन्स और एक RCL लगाने में काम्याब हो चुके थे फायर करने लगे थे वापस से अब वापस से काउंटर फायर करने लगे थे मेचे शेतान सिंग भाटी को और जादा ग परादेश दिया की मेरी राइफल दे और उनकी 303 राइफल उन्हें लाकर दी और उन्होंने एक मशीन गन जो उनकी तरफ फायर कर रही थी उसको खितमकर दिया वो दूसरी मशीन गन को जो चला रहा था बनदा उसे मारने जाही रहे थे आगे बढ़ी रहे थे कि राम्चं गुण का बुष्ट आता है और उनके पेट में ऐसा लग जाता है ऐसे कि यूदर कर जाते है जैसे वह नीचे लिए जाते हैं वैसी राम चंदर जी रोड गर करके उनके पास जाते है और मीज़न शेतान चेह बाटी बोलते है उन्हें याँ राम चंदर जी पेट में बहुत वो बहार आ रही है और वो मिझे शेतान जिंग बाटी फिर भी उन्हें बोलते हैं कि अच्छा चल यह सब छोड़ और सुन साथ प्लटून को अधर से ले किया आठ प्लटून को उपर बुला नौ प्लटून को मोड और इनको हम बीच मारेंगे पूरा का पूरा उन्हें प्ल होगा वो बस्ट उनको जो लगा था यह बोलते हैं वो चल यह सब करने का बाद यह मेरी राइफल दे और फायर करूंगा फायर अपने आखरी मुमेंट तक वो फायर करती ही रहते हैं उनका हाथ ट्रिगर के उपर ही होता है राम चंदर साफ जिनकी उमर 20 से 25 साल रहती है व हमें आदेश दे रहा है प्लैन बता रहा है कि आगे क्या क्या करना है किसी और चीज के वारे मैं यह सोच नहीं रहा कि यार मेरे घर पर यह बोल देना मेरे माबाब को यह बता देना उनका बेटा नहीं आपाए ऐसा कुछ भी नहीं अपने टास्क के उपर अभी भी वो बो यह वो चाइनीज के हाथ में नहीं आना चाहिए रामचंदर जी वो अपस उने जवाब देते हैं कि जब तक मैं सिंदा हूँ मेजर साप की बौडी को कोई हाथ भी नहीं लगा सकता इतने में रामचंदर जी पीछे देखते हैं और साथ प्लटून की साथ प्लटून जो होती है उसकी दोनों साइड से लाइक साइड में से राइट लेफ्ट साइड से उपपर आ रहे होते हैं चाइनीज और वो जो साथ प्लटून रहती है अमिनेशन खतम हो जाता है उनका बिलकुल फिर वो पूरी की पूरी साथ प्लट इसे बैनेट कहते हैं मैंने आपको जैसे बताया था Chinese जो soldiers थे उनके जो कोट था जा पिर जो उनकी winter clothing थे वो इतनी जादा मूटी थी कि बैनेट के जो चाकू थे वो अंदर ही नी जा रहे थे तो हमारे soldiers ने rifle को फेका और हाथ से मानने लगे एक सरदार जी थे, वो लड़ रहे थे और उन्होंने इसे दोनों हाथ में चाइनीज को ले रहा था एक चाइनीज सुलजर का इदर मूँ था और उनको ऐसे पत्थर में मारा और पांच मिनिट के बाद एक भी आवाज ने आती है किसी भी जवान की उधर से और उधर बरफ से उनकी बॉड़ी को ढग देते हैं ताकि किसी को दिखे नहीं और उनकी नजर जाती है घड़ी के उपर मीजर शेतान सिंग जी की घड़ी के उपर जाती है उनकी नजर और वो टाइम देखते हैं तो सुबह के सवा आंट बच रहे होते हैं और सवा आठ दोस्तों ये वही टाइम है जब चाइना ने हमारी जांगला की पोस्ट के उपर पूरा कभजा कर लिया था और जितने भी जवान बचे थे वहाँ पर जिंदा उन्हें प्रिजनर ऑफ वार बना लिया गया रामचंदर साब उन्होंने सोचा कि रोज नीचे से बाटालियन हेटकॉर्टर से राशन आता था जीब के थूर और एक जवान लेके आता था तो उन्होंने सोचा कि हमें कैसे भी करके उस जवान तक पहुँझ जाओं तो हम पीछे से री इनफोर्समेंट ला सकते हैं वापिस से हम कारवाई कर सकते हैं आगे की वो ऐसे ही करते हैं जैसी हो जाते हैं तो उन्हें वो जीब दिखती हैं उन्हें को जवान दिखते हैं वो उन्हें बोलते हैं कि जल्दी बैट और वो बिलकुल लेक बोलने नहीं देते हैं रामचंदर जी को और वो जल्दी से ल पूरी तो राम चंदर जी पूरी के पूरी story बताते हैं उन्हें एकदम राम से राम चंदर जी को फैर्स्टेट वगरा सब कुछ दिया जाता है उदर और बताते होई वो कहते हैं कि हमने 1000 से ज्यादा Chinese मारे हैं लाइक उन्हें पता ही था उस समय रियल काउंट और हमारी पूरी पूरी जो कंपनी वो साफ हो चुकी है कोई नहीं बचा है जब उन्हें लगा था कोई नहीं बचा है फिर इसके बाद जो ब्रिगेट कमांड रहते हैं उन्हें विश्वास नहीं हुआ बिलकुल भी एक महीन प्रेजेंट रहते हैं महाँ पर रामचंदर जी पूरी की पूरी स्टोरी वापस बताते हैं महाँ पर सभी को बताते हुए वो ये भी जिकर करते हैं कि हमने एक हजार से जादा चाइनीज बारे हैं और हमारी की पूरी की पूरी जो कंपनी है वो साफ हो चुकी है ये बात पर एक officer जो रहते हैं उन्हें विश्वास बिलकुल नहीं होता है और वो उन्हें चिला देते हैं राम चंदर जी को चिला देते हैं कि जवान क्या बोल रहा है तू मैं तेरा है कोट मार्शल करा दूँगा राम चंदर जी जवाब देते हुए कहते हैं कि साब मैंने होगा ये घड़ी भी उनकी है और जो मैंने जमा करा दी है तो मैं जूट नहीं बोल रहा हूँ दोस्तों जब वहाँ पर टीम पहुची तो असल में ये पाया गया कि हमने तेरा सो चाइनीज मार गिराए हैं और हमारे 114 जवान वीर गती को प्राप्त हुए हैं उन 120 जवान उसे कंपनी ने तेरा सो चाइनीज मार गिरा है आप सोच सकते हैं दोस्तों आपको जानकर भी आश्चरिया और हो रहा होगा और ऐसे ही दो दिन के बाद जो चाइना था वो भी सीसफार डेकलेर करते था है और मेजर शेतान सिंग भाटी जी को मरनो प्रांत पोस्तमसली पर कंपनी कर दिया जाता है उस तो इस लड़ाई के बाद चाइना पर इतना गहरा असर पडा कि उन्होंने अपना एडवांस पूरा के उस्के अपर इतना जादा इतना बड़ा इंपयश्य इंपैक्ट हुआ जिसके 3400 जवान मारे गए ने एक लड़ाई में बिलकुल हिल जा और दो दिन के बाद 20 नवमर को असली में सीस फायर डिकलेयर कर दिया गया चाइना की तरफ से तो दोस्तों ये सीस फायर डिकलेयर करने का असली रीजन तो आपको मालूम पढ़ी चुका होगा उसी के उपपर ये पूरी की पूरी वीडियो अभी तक बेस थी और चाइना पूरी तरीकी से तूट चुका था दोस्तों आप अनुमान लगा सकते हैं आप इमेजन कर सकते हैं कि क्या कंडिशन रही होगी हमारे उन 120 जवानों की जिनके सामने 3000 चाइनीज सोल्जर्स थे जो कि उन्हें पहले से मालुम था कि वो बचने नहीं वाले हैं फिर भी उन्होंने चूस करा लड़ना क्योंकि वही एक फौजी स्पिरिट डिमांड करती हैं दोस्तों मेजर शेतान जिंग बार्टी की उस एक्जाम्पलरी लीडर्शिप की बात करें उसको डिस्क्राइब करने के लिए करेज ब्रेवरी ऐसे कई सारे जो भी जितने भी शब्दे सब कुछ लाइक बहुत छोटे हैं और मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ भले ही मेजर शेतान सिंग बार्टी वीर गती को प्राप्त हो चुके थे 18 नवंबर को 1962 को पर आज तक उनकी जो आग है उनमें जो आग थी उनकी जो स्पिरिट है वो आज भी हर एक जवान भारतिय सेना के हर एक जवान के अंदर आज भी जिन्दा है और हमेशा जिन्दा पूरी दुनिया के इतिहास में भारत को एक अनोखी जगा दिलाई है ऐसा ही एक उसका एक एक एग्जामपल ये बैटल भी था बैटल ओफ रेजांगला और दोस्तों क्यों ना हम अपने देश के इन शूर वीरों की जो वीर गताएं हैं सब को पहुचाएं और ऐसा एक भा पूचे ही इंस्पिरेशन ले सकें और वो सोच सकेंगी जब इस लेवल पे ऐसा कोई कर सकता है तो वो क्यों नहीं कर सकता है इसी के साथ आखिर में बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा जूते फटे पहन कर आकाश पे चड़े थे सपने हमारे हर दम और कात से बड़े थे सर काटने से पहले दुश्मन ने सर जुगाया जब देखा उसने हमें निहत्ते मैदान में खड़े थे दोस्तों पूछिएगा अपने आप से एक सवाल जो आजादी की कीवद हमारे जवान चुका रहे हैं बॉर्डर पर रोज री जानों से क्या हम उस कीमत के काबिल हैं इसी के साथ आज का ये वीडियो खतम करना चाहूँगा आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए धन्य जय हिन, जय भारत, हर काम, देश के नाओ